हेलो बच्चों, स्वागत है आपका मेरे चैनल SUSHMITASV पे। आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जो भी मेरी वीडियो को अभी देख रहे हैं उनका ढेर सारा लाइक welcome है मेरे चैनल पे। आज हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही प्यारा सा एक poem Dust of Snow, class 10, Lencho like a letter to God जो चैप्टर है वो मैंने सारा चैप्टर का क्वेश्चन आंसर आपको करा दिया है, कैरेक्टर स्केच भी आपको बता दिया है एंड चैप्टर भी एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। उसके वीडियोस आपको, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरे चैनल पे अपलोडेड है वो सारे वीडियो, तो आप वहाँ से जा कर के उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो आज हम सबसे, अ, लाइक पहला Poem स्टार्ट करने वाले हैं English का, Dust Of Snow. ये बहुत ही लाइक, अ, छोटी सी और क्यूट सी Poem है और इस Poem का जो है ना मैसेज बहुत अच्छा है इस Poem का। अ, लाइक है ना कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं हमारे डे टू डे लाइफ में जिनको हम मानते हैं कि वो अशुभ मानते हैं, वो हमारे लाइफ के लिए हम मानते हैं कि नहीं ये हमारे लिए अशुभ है। लाइक यहाँ पे Poem में जिक्र हुआ जैसे लाइक क्रो को एंड हेमलॉक ट्री, ये सबको हम लोग क्या मानते हैं अपने लाइफ में अशुभ मानते हैं। जैसे क्रो, कौआ को बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि, अ, कौआ अशुभ होता है। हेमलॉक ट्री जो कि एक पॉइजनस ट्री है जिससे एक नेगेटिव वाइब आती है, तो हम लोग इसको बोलते हैं कि ये नेगेटिव है हमारे लिए। तो अभी हम लोग ये जो है Poem को पढ़ेंगे और, अ, बहुत सारी चीज़ें जानेंगे जो Poem में दिया हुआ है, ठीक है। अ, तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम Poem को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले Poem को भी स्टार्ट करने के पहले हम ये जान लेते हैं कि Dust Of Snow के पोएट कौन है। तो Dust Of Snow के जो पोएट है वो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। याद रखिएगा ये क्वेश्चन ऑलवेज पूछा जाता है कि र-, अ, लाइक कौन जो है वो Dust Of Snow poem के पोएट है। तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है वो Dust Of Snow poem के पोएट है। इसको बहुत अच्छे से लर्न कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। तो आइए सबसे पहले हम लोग जो है वो Poem को स्टार्ट करते हैं। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. तो ये बहुत ही छोटी सी Poem है और यहाँ पे बहुत ही लाइक, अ, मैसेज है एक हमारे लिए इस Poem से। तो यहाँ पे Poem में क्या बोला जा रहा है, जैसे पोएट जो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है किसी कारण से जो है उनका मूड जो है वो ख़राब रहता है, ठीक है। अ, उनका मूड बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, लाइक मूड अच्छा नहीं रहता है और विंटर का सीज़न होता है, विंटर सीज़न चल रहा होता है और वो क्या करते हैं हेमलॉक ट्री के नीचे से गुजरते हैं, ठीक है।
जैसे ही वो हेमलॉक ट्री के नीचे से गुजरते हैं तो हेमलॉक ट्री के ऊपर क्या होता है, एक कौवा बैठा हुआ होता है। हेमलॉक ट्री के ऊपर क्या होता है कि एक कौवा बैठा हुआ होता है, ठीक है। तो कौवा जो है कुछ मूवमेंट करता है, लाइक कौवे हैं हिलेंगे डुलेंगे, कुछ मूवमेंट करते हैं। तो जैसे ही, अ, जो है पोएट पेड़ के नीचे से गुजरते हैं और कौवा मूवमेंट करता है, तो उसके मूवमेंट से क्या होता है ना कि पेड़ के पत्ते पे जो बर्फ़ जमी हुई होती है वो क्या होता है, उसके कुछ बर्फ़ के कुछ पार्टिकल्स जो है वो पोएट के शोल्डर पे आके गिरते हैं। कहाँ पे गिरते हैं? पोएट जब वहाँ से पेड़ के नीचे से आके गुजरते हैं तो कौवा क्या करता है, कुछ मूवमेंट करता है, कुछ पार्टिकल्स होते हैं, लाइक बर्फ़ के कुछ टुकड़े होते हैं, Dust Of Snow, लाइक बर्फ़ के टुकड़े, वो शोल्डर पे आके गिरते हैं पोएट के, ठीक है। जैसे ही वो पार्टिकल्स जो है पोएट के शोल्डर पे आके गिरते हैं तो पोएट का मूड क्या होता है, चेंज हो जाता है एंड उनका हार्ट जो है वो क्या होता है, खुश हो जाता है और जो उनका मूड ख़राब था वो ठीक हो जाता है। और जो दिन उनका ख़राब जाने वाला था, लाइक उनके मूड ख़राब होने की वजह से क्या होता है, हमारा मूड ख़राब होता है तो जनरली हमारा दिन भी ख़राब होता है। मूड ख़राब में हमारा दिन भी क्या हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है कि हमारे दिन भी ख़राब होंगे। तो जो उनका दिन ख़राब, मतलब मूड के कारण जो उनका दिन ख़राब होने वाला, अ, हो सकता था, वो दिन उनका क्या हो जाता है, ठीक हो जाता है। किसकी वजह से ठीक होता है? वो जो हेमलॉक ट्री के ऊपर जो कौवा बैठा हुआ होता है और वो जो कौवा के मूवमेंट से जो Dust Of Snow जो है उसके पार्टिकल्स जो है वो पोएट के शोल्डर पे गिरते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, पोएट का मूड जो है वो चेंज हो जाता है और उनका दिन खराब होने से बच जाता है, ठीक है। तो नेचुरल चीज़ें, ये पोएट लाइक ये, अ, Dust Of Snow poem हमें क्या बता रहा है, क्या मैसेज दे रहा है कि नेचुरल चीज़ें जो है हमें बहुत समय पे क्या देती है, खुशी देती है। नेचुरल चीज़ों से हमें खुशी मिलती है। लाइक कभी देखिएगा कि हमारा मूड ऑफ है लेकिन सडनली बारिश हो जाती है, बर्फ़ गिरती है और हम अगर कहीं खिड़की से बाहर देखते तो हमारा मूड एक अलग सा पीस मिलता है, एक अलग सा शांति मिलता है, ठीक है। तो अगेन एक बार हम लोग Poem को देख लेते हैं। यहाँ पे the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. Hemlock tree से जब जो कौवा है वो हिलता है, मूवमेंट करता है, बैठा हुआ होता है जो हेमलॉक ट्री पे, और जो Dust Of Snow पोएट के शोल्डर पे गिरते हैं, has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. ठीक है, तो वो उनका मूड जो है वो चेंज हो जाता है और वो खुश हो जाते हैं। तो जिन दो चीज़ों को अशुभ बताया जाता है, लाइक क्रो को हम लोग अशुभ मानते हैं, कौवा को हम लोग अशुभ मानते हैं, हेमलॉक ट्री को अशुभ मानते हैं क्योंकि ये एक पॉइजनस ट्री है हेमलॉक ट्री, तो इसको जो है हम लोग अशुभ मानते हैं। वो क्या करता है, वही दोनों की वजह से पोएट का मूड क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, उनका मूड खुश हो जाता है। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छा Poem है। आज हम इस Poem को देख लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं इस Poem Dust Of Snow का क्वेश्चन आंसर आप लोगों के लिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ये सारे चीज़ जो है मैं उसके वीडियोस आपके लिए लेकर के आऊँगी। अगर आपको कहीं पे भी Poem में कहीं पे भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर कीजिए कि मैम मुझे इस जगह पे डाउट है, या दी मुझे इस जगह पे डाउट है, या इस चैप्टर में डाउट है, यहाँ क्वेश्चन आंसर में डाउट है। आप मुझे जब तक कमेंट नहीं करोगे, बताओगे नहीं कि आपको कहाँ पे डाउट है, तब तक मैं नहीं समझ सकती हूँ कि हाँ आप लोगों को किस जगह पे डाउट है। ठीक है, और, अ, लाइक मेरे जो चैनल है उस पे आपको, अ, लाइक अदर जो वीडियोस है वो आपको मिल जाएँगे। अभी तक हम लोग, हम लोग बहुत धीरे-धीरे ही चल रहे हैं। अभी तक मैंने वन चैप्टर सिर्फ कंप्लीट किया है, वो है ए लेटर टू गॉड। तो अभी से आप भी मेरे साथ कंप्लीट करते हुए चले, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को लर्न करते हुए चले, क्वेश्चन आंसर को लर्न करते हुए चले, चैप्टर को समझते हुए चले एंड उस, उनके राइटर के नाम को याद करते हुए चले, तो आपको बहुत ही इजी पड़ेगा। जब आपका एग्ज़ाम होगा तो बहुत ही इजीली आप बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। एंड जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया लेकिन वो आते हैं, मेरी वीडियोस देखते हैं, तो मैं यही कहना चाहूँगी कि आप जो है मेरे चैनल को Subscribe कर ले, बेल आइकन पे ज़रूर से ज़रूर क्लिक करके रखें ताकि जब भी मेरी वीडियो आए तो आप तक ज़रूर वो सबसे पहले पहुँचे और आप जो है वो देख पाएँ। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.